अपने बुरे हालादों से उपर उठने के लिए एक सिस्टम फॉलो करना है यह जरूरे नहीं है अगर जो चीज हो रही है गलत हो रही है आप इसके खिलाफ स्टैंड अप कर सकते हो सिस्टम के खिलाफ जाकर सक्सेस होने वाली लव स्टोरी यह आज की मूवी की थीम है आज क क्लास्रूम में उसे एक लटकी दिखती है जो बहुत ही रिजर्वट होती है इस लटकी को देखकर उसे अपनी याद आ जाती है और फ्लैश बैग में फिर अब यह मुवी चलने वाली है मुवी स्टार्ट होती है और है पुरा क्लास्रूम का इंवर्मेंट दिखाए गया है निना जो है अब स्कूल में है उनके एक बहुत बड़ी एंट्रांस एसाम चलने वाली होती है इसके लिए यह बहुत ही जादा प्रिपेर करते है इसके बात हमें दिखता है कि इसके फ्रेंड इसके साथ है यह इससे आज कुछ भी बोलने रही होती है जब थोड़ी तेर मे इनकी छोटी हो जाती है तब दिखता है कि बहुत सारी लड़ी के आप भाग रही है निना को लगता है कि क्या हुआ है वो भी जब देखने के लिए जाती है तो उसकी फ्रेंड ने सुसाइट कर लिए सब लोग नीचे आ जाते है और उसकी फ्रेंड की फोटोस ले रहे होत पर फिर भी इसको अपना काम करना है यह मालूम है यह जब स्कूल आती है तो वहां डिटिक्ट्टु आयो होते है यह से कुछ पूछन पूछना चाहते है उससे कहते है क्यों तुम्हारी फ्रेंड थी अगर वो कुछ ट्रवल में थी तुम हमें बता सकती हो क्या उसे कोई तं दिया नीना कही थी है कि उसे ऐसा दिखना अच्छा नहीं लगता पूलिस से बात करके नीना जब क्लास्रूम में आती है उसके सीट के पास हो आती है वहां बलड पड़ा हुआ होता है नीना के जो फ्रेंड थी उसके साथ भी यही हुआ था कुछ लेड़किया उसे बुली द्रिस कर रही थी और यही चीज अब नीना के साथ भी होने वाली है नीना के फ्रेंड को ऐसा ब EST, जब मिला था तो वहां बैठ गई थी पर नीना अव यहां नहीं बैठने वाली За कि टीचर को पास बुला दिया तीचरं में नीना और उसकी तीचर हमें दिखाई देता है टीचर उसे कहते हैं कि मैं जो इस situation हुए है इसे handle कर लूँगा पर तुमें भी अपने classmate से अच्छे परताओ करना है यानि कि इसका teacher इसे ही blame कर रहा है कि ये अच्छी तरह के से अपने friends से बातें नहीं करते होगी इसलिए इसके साथ ये सब हो रहा है जब एक कैंटिंग में study कर सकते हो हम भी कुछ सिखा सकते हो वायला जो होती है ये already scholar होती है इन दोनों को मिलकर study करना चाहिए ये उसको बताती है पर वायला ही वह लड़की होती है जो नीना के friend को bully कर रही थी नीना उसे मना कर देती है इस group में से एक लड़की कहती है कि ये खुद को हम सब से better सम नीना रिजिस्ट कर रही होती है पर फिर भी इसका photo ले ही लेते है नीना जब रात में घहर आ रही होती है तो वो रस्ते से जाते जाती है ये लड़किया फिर से इसे घहर लेती है ये कहीती है कि पहले हम तुम्हें पसंद करते थे पर पुलिस से तुने अब बात की है तो विजिट करती रहती है अगर वो यहाँ आकर रहे तो यह पकड़ी जा सकती है और उसकी बेटी के लिए भी डेंजरस हो सकता है इसलिए अलग सिटी में ही रहना पसंद करती है नीना अपने मदर के बाल बनाती हुए उससे कहती है कि जब मैं एंटरांस इसाम पास कर जाओंगे अच्छी उनिवर्सिटी में चली जाओंगे बहुत सारे पैसे कमा कर हम अमारी सिचुएशन चेंज कर सकते हैं इन दोनों का यही एक खोप होता है अच्छी लाइफ के लिए नेक्स दे नीना के टेस्ट का रिजल्ट आता है वोसे बहुत अच्छे मार्स मिलते हैं इसके स्कोल में ही के नॉर्मल टेस्ट है होती है जिन बच्चों के स्कोर खरावाते हैं इनको टीचर कहते हैं कि अगर तुमने अब अच्छा स्टडी नहीं किया तुमारी पूरी लाइफ खराव हो जाएगी मेहनत करनी है तुम्हें अभी करनी पड़ेगी हम देखते हैं कि यह जो environment है यह बहुत ही competitive है अगर आपको अच्छा score आता है तभी आप life में कुछ कर सकेंगे अगर नहीं आता तो कुछ भी नहीं कर सकेंगे इस mentality के साथ यह सब बच्चे चलते हैं एक दूसरे से वो better है एक दूसरे को नीचा वो दिखाना चाते है आज जब नीना स्कूल से वापस आ रही होती है तो एक लड़के को बहुत सारे लड़के मार रहे है यह उसे दिखता है यह जो लड़का है यह हमारा main character है इसका नाम चाओ है चाओ को यह सब अब मार रहे होते है तो नीना पुलिस को कॉल कर देती है जो इसे मार रहे होते है यह नीना को देख लेता है और उसका फोन ले लेता है इसको भी वो मारने लग जाता है वो कहता है क्या तुम इसकी लि बाद ऊट जाता है और एक को बहुत जादा मार देता है सब लोग फिर वहाँ से चल जाते है नीना का जो मोबाइल था वो टूट गया था निगस दिन जब वो फिर स्कूल से वाफस आ रहे होती है तो चाह उसके पास आ जाता है उसे कहता है कि उन्होंने तुम्हारी कितने व सकते है वैसे भी मैं बहुत बड़ी युनिरसिटी में जाने वाली हूँ मुझे तुम्हारी जरूरत नहीं है चाह उससे कहता है कि तुम बुली बन जाती हो या कोई और तुमें बुली करता है इस तरह से ही वर्ल चलता है तुम क्या हो इसे पता आता है कि नीना किसी को भी बुली नहीं कर सकते, नीना जब घर जा रहे होती है तो उसे protection देने के लिए इसके पीछी हो चलता है, घर जाते-चाते एक जगा पर नीना के poster लगाये होते है, नीना खुरुक है, नीना लायर है, यह सब वहाँ लिखा होता है, चाओ यह देखता है, और नीना यह सब पोस्टर निकालते है, नियुस दिन जब स्कूल जाती है तो सब के मोबाइल पर यह पोस्टर भेंज दिये जाते है इस दिन नेना बहुति रीटी होती है और घर जा रही होती है तब चाओ पूंने बाइक लेकर आता है चाओ उसे पुछता है कि कहा जाना है वो कहे थी कि कहा भी मुझे लेकर चलो ये फिर सिटी में घुमते हैं उसके बाद वो उसे उसके घर लेकर आता है ये दोनों खाना गरा खाते हैं चाओ नीना से पुछता है कि क्या तुम मुझे लाइक करती हो निना कहती है तुम्हें like करने जैसा क्या है चाव फिर उसे पुछता है जर तुम like नहीं करती, तु यहां क्यों आई हो वो कहती है कि मुझे पता नहीं था कि तुम मुहें यहां लेकर आओगे लिखेता है, क्या हम यह place तुम्हारे ले घटिया है चाओ का प्लेस छोटा साता है और यहाँ अकेला ही रहता है तो यहाँ बहुत सारी मैस हुती है नीना उसे एक गली का गुंडा समझती है और इसका थोड़ा सा भी रिस्पेक्ट नहीं करती है चाओ फिर उसे डराने के लिए उसे पकड़ लेता और कहता है क्या अभी भी तुम्हें लगता है क्या मैं एक पंक हूँ क्या तुम अभी डर नहीं रही हो इसके बाद नीना फिर घर चली जाती है नेकस दिन हॉलिवॉल के पैक्टिस हमें दिखाई गई है यहाँ भी लायला हॉलिवॉल उसलों मार कर फेखती है नीना यह बॉल पकड़ दे और कहती है क्या तुम्हारा हो गया यह बहुत यह आवाश से उसे बात करती है ये उसके खिलाफ खड़े होना चाहती है जब नीना स्टेर्ड केसे जा रही होती है तो लड़किया उसे धक्का दे-देती है ये नीची गिर जाती है ये इनकी खिलाफ कुछ जादा कर नहीं सकती है स्कुल के होगा आती है वहाएक लड़का उससे मिलने के लिया आता है ये इसका एक फ्रेंड होता है ये उसे कहता है कि अगर तुम चाहो तो हम ये सब छोड़ कर यहाँ से चले जा सकते है इसे लाइक करता है उसके बाद बहुत सारे पैसे भी होते है यह नीना को कहता है कि तुम्हारे फ्रेंड के साथ जो हा, यह तुम्हारे साथ नहीं होगा वो weak थी, तुम strong हो नीना कहती है, यह मैं भी उसकी थरा ही हूँ नीना फिर लायला और उसका ग्रूप इन सब के बारे में पुलिस ओफिसर को बता देती है जायंग फिर हमें इन सब लड़कियों के इंटर्विव लेता हुँ दिखता है जब लायला का इंटर्विव लेता है, तो लायला बहुत ही confident होती है जायंग इस पर शक कर आता है, तो उसे कहती ही कि उसका खुद का ही decision था हम लोग छोटी मुटी प्रैंक्स एक दूसरे पर करते ही है यह जो decision था, यह उसका था, उसके marks अच्छे नहीं आ रहे थे उसे फिर से एक यह repeat नहीं करना था, इसलिए इसने suicide कर ली इसकी suicide की वज़े से इसकी मदर को भी बहुत अच्छे पैसे मिल गए है थोड़ा सा भी बुरा इससे नहीं लग रहा था रात में फिर हमें देखता है कि जायंग और उसका superior यह दोनों dinner कर रहे होते है जायंग को उसका superior कहता है कि यह जो school की cases होती है यह बहुत complicated होती है जब principal के पास complaint आती है तो principal parents को बता देता है parents अपने बच्चे से फैर करते है तो बच्चों को भी पता चल जाता है यह वो बता रहा होता है कि अगर बच्चों को पता चल गया तो ज़्यादा bully वो करेंगे यह जो investigation है इस investigation से सही से कुछ भी निकल के नहीं आने वाला इसका कुछ conclusion नहीं निकलेगा निकसिन में हमें दिखता है कि जैंग निना से मिलनी के लिए जाता है यह उसे गाड़ी में lift दे रहा होता है जैंग लैला के पास गया था उसके parents के पास गया था यह उसे वताता है लैला को जो parents होते हैं यह उसे बहुत ज़्यादा protect करते हैं यह अमेर होते हैं और यह समझते हैं कि उनकी डॉटर बहुत स्पेशल है बाकि जो सब लोग है वो लो लाइफ से हैं यह जादा कुछ मैटर नहीं करते हैं इसके घर में से इस तरह की इनफोर्समेंट मिल रही है नीना से कहता है कि उसकी आख देखकर एनिमल्स की वो आख है इसा मुझे लगा वो कुझे महसूस नहीं कर पा रही थी नीना कहती है कि यह जो लोग होते हैं यह अंदर से डरे होते हैं इसलिए बाहर से यह सब वो दिखाते हैं यह बोलती है कि मेरे मदर ने मुझे खाता कि जब यह सब खतम हो जाएगा तो मैं एडल बन जाओगी जब पर इसमें नीना अपने मदर को कॉल करती तो उसे पताती है कि सब कुछ ठीक है अपने मदर को कुछ पता चले ऐसा उसे नहीं लगता नीना कॉलेज भी अप खतम हो रहा है जादा दिन तक उसे ये सब नहीं जेलना पड़ेगा जब वो अपने घह जा रहे हुती है ये सब पास आजाती है उसे कहती है क्या तुम मुझे प्रोटेक्ट करोगे ये अकेली होती है तो जैंक के घर पर ये सो जाती है नीना के पास अपने प्रोटेक्शन के लिए पैसन ही होते तो जैंक एक नोटबुक लाता है इस नोटबुक पर नीना को लिखने के लिए बोलता है क कि वह उसका कर्जा उस पर है, जब इन इस दिन स्कोल जाती है, जो इसे प्रोटेक्ट करता है, थोड़ा दूर ही खड़ा होता है, यह एक साथ दिखाई नहीं सकते है, इसलिए इस सर वो करता है, वाएलाइक को धंका कराता है, उसे कहता है कि नीना से तुम दूर है ना अब हर रोज जाव उसे प्रोटेक करता है अब नेक सिन में हमें दिखता है कि जाव एक बार में होता है वहाँ फर फाइट हो रही होती है और इसके बॉस ने इसे काम दिया होता है कि वहां के जो सब लोग है ये pocket तो हो मानने है या और एक game होती है तो इन दोनों में लड़े हो जाती है नीना के classmen होती है वो नीना के पास आती है और कहीती है कि मुझे भी वो लोग bully करे है क्या तु मुझे भी protect कर सकती हो नीना उसे कहती है कि तुम मेरे साथ घर तक आ सकती हो नीना फिर से जाओ के पास आ जाती है जाओ फाइट में था तो उसमें बहुत जादा मार कही है उसे पुछती है कि क्या थुम्हें दर्थ हो रहा है यह कहता है कि पहले होता था अब नहीं हो रहा है वो अपनी मदर के बारे में गेता है मेरी मदर और मैं अकेला था उसका एक बॉइफरेंड था पर उसे जब मेरे बारे में पता चला तो मुझे छोड़ कर चली गई यह दोनों जो है, यह बहुत ही अकेल है अब इसके बाद यह दोनों बहुत सारी चीज़े एक साथ करते हूं हमें दिखते हैं ये सीटी फिरते हैं, एक्वारियम जाते हैं ये दोनों इक दुसरे से पैर करने लग जाते हैं चाव उपने फ्रेंड के साथ हमें दिखाया गया है और उसे पूछ रहाता है कि अगर हम यूनिरसिटी में जाए तो उसके बाद अगर जाब ले तो हमें कितने पैसे मिल सकते हैं उसका फ्रेंड उसे अमोन बताता है और ये बहुत जादा पैसे होते है चाव पोछता है कि क्या हम इतने सब पैसे कमा सकते हैं ये कहता है कि अगर इतने पैसे कमाने होंगे तो हम बैंक लुटना पड़ेगा यानि कि जाओ नीना की तरह कभी पैसे नहीं कम अपाएगा नीना का जो future है वो अगर अपना पात परस्यू करेगी तभी ये सही होगा ये दोनों रात में ब्रीज पर आये होई होते हैं नीना उसे कहती है कि चलो हम यहाँ से भाग कर चलते हैं ये दोनों फिर रिसाइड करते हैं कि जब ये अपना इंटरांस एक्जाम क्लेर कर लेगी बहुत अच्छा जॉब इसे जब लगेगा तभी दोनों एक साथ रहेंगे तब तक के लिए चाव उसे सब चीजों से प्रोटेक करने वाला है नेक्स डे हमें दिखता है कि चाव को कुछ पुलिस बकड कर लेकर जाती है एक सिरियल रेपिस्ट घूम रहा होता है तो कुछ बच्चों को उठा कर लेकर जाते हैं आइडेंटिफाइ करने के लिए चाव को जब पुलिस लेकर जाते है तो पुलिस के पास ही से रुखना पड़ता है नेना को जो प्रोटेक्शन चाहिए आज उसे नहीं मिलने वाला जो वाइला और उसका गैंग होता है यह सब अप नेना को घेर लेते हैं यही से बहुत ही मारते हैं इसका फोटोज भी निकालते हैं और इसे कहते हैं कि तुम अपने आपको क्या प्रिटी समझती हो लड़कों को भेज रही हो मुझे धमकानी के लिए इसके फिरों कबड निकालते हैं उसकी वीडियो ले ले लेते हैं निना घर पर रो रही होती है जब चाओ आता है और यह देखता है तो बहुत ज़्यादा गुस्य में आ जाता है वो जाकर वाहलाई को माय देने वाला होता है पर यह इसे रोक लीती है निना के हेर्स भी उन्होंने कट कर दिये थे तो अब सही तरीके से यह उसके हेर कट कर देता है निना हो अकेला ना लगे तो इसलिए अपने हेर्स भी हो कट करता है अब जो निना के इंट्रांस एक्जाम है इसका दिना आ चुका है चाओ से बेस्ट आप लग देता है और इंट्रांस एक्जाम देती है पुलिस कहते हैं कि तुम्हारी कार तो अब तुम्हारे पास है याने कि कोई तुम्हारे जानने वाला ही था जो एक कार लेकर चला गया था अब मैं फ्लाश बैक में दिखता है कि चाओ ने अपने फ्रेंड चे गाड़ी ली थी उसे आस्पिटल में छोड़ दिया था उसे कहा था कि अगर तुम्हें कोई पूछे तुम सच सच बता देना तो इसका फ्रेंड सब को सच डिरिक्टू को पता देता है वाला ने जो पूछते हैं कि इतनी तकलिफ तुम्हें इसने दी थी पर फिर भी तुमने क्यों नहीं केस फाइल की यह कहती है कि मेरी इंट्रांस एक्जाम आने वाली थी मुझे कुछ डूबल नहीं चाहिए था यह इसे बहुत ही फोर्स करते है कि वो कुछ बोल दे पर यह कुछ भी न कर जाता है उसे कहता है कि पुलिस को बताना कि मैंने भी तुम्हें मोलेस्ट किया था तुम्हारा और मेरा कोई भी रिलेशनशिप नहीं है हम दोनों कभी एक दूसरे से नहीं मिले है यह तुम पुलिस को बताना नीना कहती है कि मैं तुम्हें ऐसे नहीं छोड़ सकती यह क के खिलाफ ही होते हैं, डेट बॉडी भी जो थी, उस पर भी ट्रेस चाओ कही थे, चाओ फिर कनफेस कर देता है, चाओ कहता है कि मैं सिर्फ उससे धमकाना चाता था, उसने मुझे रेजिस्ट किया और उमर गई, अब हमें इसके बाद एक फ्लैश पैक दीता है, इसमें नीन के पास आकर उसे अप्लोजाइस करती है, इसके पास आकर गिर्ड़ गिरा रही होती है, वायला है उससे कहती है कि मैं तुम्हें बहुत सारे पैसे भी दे सकती हो, नीना कहती है, कि मुझे तुम अब दीखो मत, मैं पुलिस कंप्लेट नहीं फाइल करूँगे, नीना को स्टेर केस पर होती है निना फिर उसे धक्का दे देती है यह स्टेर केस से गिर कर वही मर जाती है अब निना को प्रोटेक्ट करने के लिए चाओ ने यह सब किया था जैंग को लगता है कि इन दोनों में रिलेशनशिप है तो यह सिकुरिटी कैमेरा चेक करता है जैंग इसको पास आकर कहता है, यह पास आंकर कहता है कि चाहुने हम से कहा है, कि यह सब तुम यह कहते हैं,। यह कुछ कुछ सच बताते हैं, यह कुछ भी नहीं बोलते हैं, अपना जो statement होता है इसपर हैं फहर्म रहते हैं, यह video डूनों को एक दूसरे के आमने सामने भी लाता है पर यह कुछ भी एक दूसरे से कोई रिलेशन है इसा कुछ भी नहीं चाता थे जैंग की कोवरकरों से पुछ थी है कि तुम तो पहले नीना को बचाना चाते थे तुम अभी यह सब क्यूं कर रहे हो जहांग कहता है कि जो प्लेम है वो चाओ अकेला लेने वाला है अगर ऐसा हुआ तो नीना अपने आपके साथ जी नहीं पाएगी वो बहुत ही गिल्टी महिसुस करेगी और अपना लाइफ बरबाद करतेगी इसके बाद चाओ जेल में चला जाता है निना का स्कोर भी बहुत ही अच्छा था है इसकी मदर बहुत ही खुश होती है या फिर नीना से मिलने जहांग आता है उसे कॉंगरेचुलेशन्स करता है जहांग इससे कहता है कि तुम्हें मालूम है कि वो गिल्टी नहीं है पर फिर भी तुम्हारी सजा वो काट रहा है क्या तुम अब अपने साथ खुश रह सकोगी चाओ को फासी की सजा सुनाई गयी है वो मायनर नहीं है उसने तुम्हें यही बतायोगा नीना फिर रोने लग जाती है जाहेंग उसके पीछे ही आता है इसे मानने लग जाती है कही थी है क्यों तुम हमें अक्यला नहीं छोड़ रहे क्यों तुम हमारे पीछे पड़े हो उसे समझाता है कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है वो अभी भी ट्राइल में ही है पर वो बहुत सारे साल जेल में जा सकता है अब वो तुमने कनफेस कर दिया तो तुम दोनों की सेंटेंसिंग बहुत ही कम हो जाएगी थोड़ी सालों में तुम जेल से पहार आ जाओगे नीना फिर डिसाइड कर लिती है कि उसे सब कुछ सच बताना है नीना चाओ से मिलने के लिए जाती है अब में चाओ और नीना ये दोनों पुलिस के गाड़ी में दिखाए गए चाओ नीना से बूशता है कि क्या तुमें डर लग रहा है वो कहती है कि मुझे पहले डर लग रहा था अब मुझे नहीं लग रहा या अपने future को किस तरह से देख रहे है या मैं इस scene से दिखता है यह पहले डर रहे थे पर अब यह नहीं डर रहे है यह scene और यह movie यह दोनों खतम हो जाते है पर हमें अब पता है कि जेल से वापस आने के बाद नीना अब teacher बन चुकी है जिस तरह से bullying उसके साथ होई थी किसी और के साथ नहीं होने देगी movie के first में हमने देखा था कि यह लड़की को इन्योटिस करती है जो लड़की उसके classroom में होती है इसकी bullying हो रही होती है तो इसे आप वो support करेगी नीना और चाओ यह दोनों एक दूसरे के साथ ही थे इन दोनों ने अपने लिए एक अच्छा सा future बना लिया है इस movie के जो सब scenarios थे यह बहुत ही dramatic थे पर एक बड़ा सा topic की movie टच करती है इस movie में हमें दिखाया क्या है कि जो classroom के बच्चे होते हैं जो teachers होते हैं हमेशा एक दरार बना कर रखते हैं यह कहते हैं कि जो अच्छा perform करते हैं यही life में कुछ अच्छा कर गर जाते हैं दूसरे जो सब है यह घटिया life जीने वाले हैं यह कोई भी अपने life के साथ अच्छा नहीं कर सकते हैं यह इस mentality में इन्हें रखते हैं जो इस classroom के बच्चे होते हैं, यह दुसरे बच्चों को बुली करते हैं, इनके आगे वो जाना सके हैं, इसके लिए हमेशा उन्हें तकलिफ देते रहते हैं, नीना भी इसी mentality का victim होती हैं, नीना भी यही समझती हैं, कि यह चाओ से better हैं, चाओ के जो हलात थे वो खराब थे, इसलिए यह सब वो कर रहा था, इसमें इसकी कोई भी गलती नहीं थी, जो competition की mentality होती है, कि कुछी बच्चे इसमें पास होने वाले हैं, मुवे में दिखता है कि 90 लाइक बच्चे इस entrance exam को देते हैं, इसमें से सब तो पास नहीं होने वाले, बहुत गिने चुने बच्चे इस entrance exam में पास होगे और बाकी सब कुचल दिये जाएंगे, नीना के लिए blame सिर्फ चाव लेने वाला था, क्याने की टीना superior है और वो inferior, इस तरह से इनोंने हमें gap दिखाया था, लास्ट में हमें दिखता है कि जो blame था, इन दोनोंने एक साथ लिया है, अब एक दूसरे को उ कुचा नीचा नहीं दिखाना चाहते है, यह movie एक message हमें दीती है, कोई superior नहीं होता और को inferior नहीं होता, सब लोग अपनी life के साथ कुछ ना कुछ तो अच्छा करी लेते है, लास्ट में इन दोनोंने अपने लिए future बना लिया है, नीना जेल में गई थी, पर वो इसके बाद रहते हो, तो फ्लीज चानल के सब्सक्राइब कर दीजे, और बेल इडिवेशन आइकोन दोने मत भूलिएगा, हम फिर से मिलेंगे और एक नमुरी के साथ, तब तक के लिए थैंक यू, और आप अपने आपका ख्याल रखिया,